हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वक्त की बड़ी अपडेट एक अग्निपथ भर्ती पर आ रही है। जी हां दोस्तों, आप लोगों को जैसा कि पता है, अग्निपथ आर्मी भर्ती स्कीम के तहत गोरखाओं की जो भर्ती चल रही थी, नेपाल ने उस पर नाराजगी जाहिर किया है, जिसके चलते सभी राजनीतिक पार्टियों के सियासी गलियारों में दोस्तों हलचल बहुत ही तेजी से मचा है। कम से कम पुराने भर्ती परीक्षा जो पेंडिंग में है आर्मी की, उसको जरूर कंडक्ट कराया जाए और एयरफोर्स की ज्वाइनिंग जरूर दिया जाए। चलिए दोस्तों, पूरी खबर को देख लेते हैं, कहाँ पर आया हुआ है, क्या कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के हित में लिया जा सकता है। जल्द ही आप लोग दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। अग्निपथ भर्ती को नेपाल के द्वारा ठुकराए जाने पर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो नीरज कुंदन, जो कि नेशनल प्रेसिडेंट NSUI के हैं, उनके द्वारा ट्वीट किया गया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 27 अगस्त को ही सवाल करने पर भी डिफेंस मिनिस्ट्री इंडिया ने जवाब नहीं दिया कि जिन अभ्यर्थियों ने परीक्षा पास कर ली है और सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर बाकी है, अग्निपथ जैसी छात्र विरोधी योजना के तहत उनके साथ क्यों अन्याय किया गया। एयरफोर्स व एसएससी जीडी के अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग लेटर दो, justice for Indian army student. यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही स्पष्ट तरीके से ये मांग की गई है केंद्र सरकार से कि पुराने भर्ती परीक्षा जो पेंडिंग में है उसे आयोजित कराया जाए, के साथ एयरफोर्स की ज्वाइनिंग दिया जाए जो अटकी पड़ी हुई है। तो दोस्तों कुल मिलाकर ये काफ़ी अच्छी खबर है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक न्यूज़पेपर में आर्टिकल आया हुआ है लेटेस्ट, बिल्कुल नेपाल की भीतरी राजनीति में फंसे गोरखा अग्निवीर। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा, भारतीय सेना में भर्ती की अग्निपथ योजना नेपाल की अंदरूनी राजनीति में फंस गई है। उसने भर्ती शुरू करने के लिए भारतीय दूतावास की लिखी गई चिट्ठी का जवाब तक नहीं दिया। नेपाल में जो सरकार है, देउबा सरकार ने साध ली चुप्पी बिल्कुल इस मुद्दे पर। आप लोग देख सकते हो नेपाल की शेर बहादुर देउबा सरकार अन्य दलों की मदद से चल रही है। दोस्तों गठबंधन से वहां पर सरकार चल रही है और यहाँ पर आप लोग देखिए इसमें पूर्व पीएम पुष्प कमल दाहाल प्रचंड की पार्टी व अन्य वामपंथी दलों भी गठबंधन का हिस्सा है। वामपंथी पार्टियां अग्निपथ योजना का समर्थन नहीं करती। पूर्व पीएम केपी शर्मा ओली की पार्टी तो अग्निपथ योजना लागू होते ही विरोध कर चुकी है। ऐसे में नेपाल की मौजूदा सरकार को संसदीय चुनाव में अग्निपथ भर्ती का दोस्तों बताया गया है प्रतिकूल असर का डर है। यहाँ से आप लोग समझ लीजिए कि यहाँ पर तो पूर्ण बहुमत की सरकार है, जिसके चलते दोस्तों थोड़ा सा मनमानी का आप लोगों को सामना करना पड़ रहा है। 19 जो अक्टूबर को हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाली है आर्मी परीक्षा को लेकर, क्या उससे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सकती है या फिर 19 अक्टूबर बाद। दोस्तों इसकी जानकारी से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अग्निपथ आर्मी भर्ती में यदि आप लोग फॉर्म भर रखे हो तो चक्षु प्रकाशन के सबसे बेहतरीन बुक मार्केट में दोस्तों आ चुका है। इसमें 50 साल पेपर आप लोगों को डायरेक्टली ऐसे मिलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और आप लोगों को इसमें 2400 प्लस ऐसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने को मिलेंगे जो डायरेक्टली एग्जामिनेशन पेपर में आप लोग जाकर देख पाओगे। ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी मिल जाएगा। किस तरीके से आप लोगों को इसमें क्वेश्चंस आंसर और व्याख्यात्मक हल देखने को मिलेंगे दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। यदि आप स्पेशली प्रैक्टिस सेट केवल लगाना चाहते हो तो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल है।
दोस्तों सबसे सर्वोत्तम ये प्रैक्टिस सेट मानी जाती है। ऑनलाइन लेने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ कि उन्नीस अक्टूबर से पहले क्या अग्निपथ आर्मी भर्ती के एग्जाम रिगार्डिंग कोई नोटिस आ सकता है क्या, जो पुराने परीक्षा पेंडिंग में है और एयरफोर्स की ज्वाइनिंग जो अटकी पड़ी हुई है। हाईकोर्ट से ज़्यादा दोस्तों मायने ये रखता है इस समय, क्योंकि हाईकोर्ट भी लगभग केंद्र सरकार की बातों को ही ठहरा रहा है। दोस्तों जो विपक्ष पार्टियां लगातार आप लोगों के सवाल उठा रहे हैं, इसी तरीके से पुराने परीक्षा उठाते रहेंगे सवाल, तो डेफिनेटली दबाव में आकर कम से कम ये ज्वाइनिंग वाला जो मैटर है एयरफोर्स का और इंडियन आर्मी के परीक्षा का, तो डेफिनेटली उस पर विचार करेगा सरकार और आप लोगों के रिगार्डिंग कोई नोटिस जारी करके परीक्षा कंडक्ट करा लेगा। इसके अलावा तो कोर्ट में सुनवाई होगा ही, आप लोगों को पता है उन्नीस अक्टूबर को। और इसके अलावा कुछ युवा संगठन भी अलग आवाज़ को उठाने के लिए मीटिंग कर ही रहे हैं। से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म मेरे द्वारा कर दी जाएगी।